स्क्रीन पर एक इनपुट आउटपुट दिख रहा है आपको। ओके, सबसे पहले इनपुट को ध्यान दीजिए। ओके, इनपुट क्या कर रहा है? यस, ये इनपुट है, पूरा लाइन यहाँ से यहाँ तक ये पूरा इनपुट है। इस इनपुट में क्या क्या है वो थोड़ा ध्यान दीजिए। Yes, okay, unless 46 that 54 format 26 din 68 both 32। Yes, clear है? ओके, चलिए तो इनपुट आउटपुट जानने से पहले ओके अल्फाबेटिक नंबर्स आपको पता होना जरूरी है। ओके, अल्फाबेटिक नंबर पता होना जरूरी है। यू का नंबर इंग्लिश अल्फाबेटिक में 21 नंबर पे आता है, दैट का नंबर 20 नंबर पे आता है, फॉर्मेट का नंबर 6 नंबर पे आता है, डी का नंबर 4 नंबर पे आता है और बोथ, ये बोथ का नंबर कितने नंबर पे आता है? 2 नंबर पे आता है। यस, ओके, तो इस तरह से दिया है। सबसे पहले क्या गया? बोथ आ गया, सबसे पहले बोथ, और लास्ट में भी कुछ चेंजेस हो गए दोस्तों, 68 बात लास्ट में क्या हुआ है? 68 चला गया। मतलब अल्फाबेटिक में सबसे छोटा जो है वो पहले आया है, ओके, वर्ड में सबसे बड़ा जो है वो लास्ट में चला गया है। ओके, चलिए दूसरे में ध्यान दीजिए, बोथ थोड़ा अंदर आ गया, 68 भी थोड़ा अंदर आ गया और नया एलिमेंट जो है वो डिन आया और डिन पहले लग चुका है और यहाँ पे 50 और 54 बाद में लग चुका है। यस, पहले स्टेप में क्या, क्या था? डिन और बोथ। यस, यहाँ पे 68 54 ये एज इट इज रह गया और नया यहाँ पे एलिमेंट आ गया फॉर्मेट और यहाँ पे आया 46। यस, तो समझ में आया होगा आपको, पहले सबसे छोटा उससे बड़ा लिया 4 नंबर का, उससे बड़ा थोड़ा 6 नंबर का, सो ऑन। यहाँ पे बोथ डिन फॉर्मेट ये तीसरे वाले स्टेप में आया, अभी नया आया 20 नंबर का, देन उसके बाद में both din format that unless, मतलब यहाँ पे ध्यान दीजिए four number six, sorry two number six number four number six number twenty number twenty one number. Yes, ये तो यहाँ पे पहले से चालू हुआ असेंडिंग में और नंबर चालू हुआ डिसेंडिंग में। ओके, इसी स्टेप के ऊपर अभी यहाँ तक तो आपको समझ में आया होगा दोस्तों। यह स्टेप फिर से एक बार अच्छी तरह से आप समझने की कोशिश करें। पहले स्टेप में आया था बोथ और 68, पहले स्टेप में क्या आया था? बोथ और 68। बोथ कहां से आया? जो वर्ड में सबसे छोटा है 68, जो नंबर में सबसे बड़ा है। यस, नंबर में सबसे बड़ा है। चलिए उसी रिगार्डिंग देखते हैं अगला इनपुट आपको इसी लॉजिक से सॉल्व करना है। यस, यहाँ पे इनपुट दिखा है। ओके, तो इनपुट में स्टेप नंबर फर्स्ट मैं लिख रहा हूं। स्टेप नंबर फर्स्ट में पहले तो आप ये, ये इसको ये करें, कोड नंबरिंग करें। यम कितने नंबर? 13 नंबर पे आता है, डब्ल्यू 23 नंबर पे आता है, स्टेट 19 नंबर पे आता है, देन हैव कितने नंबर पे आता है? 8 नंबर पे, और गेट 7 नंबर पे।
सबसे छोटा वर्ड कौन है इसमें? गेट। यस दोस्तों, गेट चला गया तो गेट को यहाँ पे रखे, गेट। और लास्ट में कौन जाएगा? सबसे वर्ड लेटर में, नंबर में सबसे बड़ा, नंबर में सबसे बड़ा कौन है? 64, 64 लास्ट में चला जाएगा। ओके, बचा हुआ ध्यान दीजिए, पहले स्टेप में क्या किया था यहाँ पे देखो, बोथ सबसे छोटा पहले आया था और सबसे बड़ा नंबर 68 पीछे चला गया था, वही फॉर्मेट यहाँ पे किए हमने। ओके, बचा हुआ जो भी इनपुट बचता है वो बीच में लेके, जैसे कि बीच में क्या बचा है, motor, then 48, wall, 36, stick, have, 52, 18 और 64। यस, ये 64 मैं यहाँ पे लिखता हूं तो उसी रिगार्डिंग वो 64 को हमने डिलीट कर देते हैं। यस, ओके, चलिए उसी रिगार्डिंग देखते हैं। अभी स्टेप नंबर ये फर्स्ट हुआ, step number second, step number second में क्या हो रहा है उसके अकॉर्डिंग देखते हैं। यस, गेट थोड़ा अंदर चला गया था। यस, ओके, और यहाँ पे 64 थोड़ा अंदर आएगा, नया एलिमेंट यहाँ पे आएगा इन दोनों जगह पे। यस, अभी नया एलिमेंट ध्यान दीजिए, नया एलिमेंट यहाँ पे बोथ थोड़ा अंदर चला गया, 68 भी थोड़ा अंदर आ गया। दूसरा स्टेप की ओर ध्यान दीजिए। ओके, बोथ अंदर चला गया, यहाँ पे 68 भी अंदर आ गया है और नया एलिमेंट क्या हो रहा है, पहले लग रहा है। यस, नया एलिमेंट पहले लग रहा है, मतलब यहाँ पे लगा डिन और यहाँ पे लगा 54, मतलब बोथ से थोड़ा बहुत बड़ा, थोड़ा बड़ा और 68 से थोड़ा छोटा। यस, समझ में आ रहा है दोस्तों? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अभी गेट से थोड़ा बड़ा, मतलब गेट 7 नंबर पे है, 8 नंबर पे हैव है, तो पहले क्या लगेगा यहाँ पे, हैव. यस, और यहाँ पे 64 से थोड़ा छोटा अगर बात करते हैं 52। यस, क्या लगा, 52। बचा हुआ as it is motor 48, wall 36, stock, have चला गया, बचा क्या है 18। क्लियर, बचा क्या है 18। यस, क्लियर है दोस्तों। Step number third, step number third, yes, okay. अभी पहले स्टेप में क्या आया था, हैव, गेट, और यहां पे क्या था 64, 64 और 52 एज इट इज था। नया जो आएगा यहां पे आएगा, नया जो आएगा यहां पे आएगा। यस, ओके, तो अभी हैव से थोड़ा बड़ा, हैव से थोड़ा बड़ा की बात करते हैं, मोटोर आ जाएगा जो कि 13 नंबर पे है, मोटोर। देन लास्ट में 52 से थोड़ा छोटा की बात करते हैं, 48 आ जाएगा, 48 लास्ट में। दोस्तों याद रखो, जो मैं नंबर नीचे फिल कर रहा हूं उसको डिलीट कर रहा हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो जाए। यस, बचा क्या अभी इसमें, यहां पे बचा है वॉल 36, टॉप और 18। Clear? Okay, step number fourth, step number fourth में बता रहा है। अभी देखो पहले के क्या है, मोटर हैव और get as it is. Okay, नया जो आएगा यहाँ पे लगेगा, और यहाँ पे पहले से क्या था 64, 52, 48 एज इट इज, नया वर्ड यहाँ पे लगेगा। अभी मोटर से थोड़ा बड़ा स्टेक है तो as it is stake, then उसके बाद में 48 से थोड़ा छोटा 36 है तो 36 एज इट इज। ओके, बचा हुआ बीच में, बीच में क्या बच रहा है यहाँ पे वॉल, और क्या बचा है यहाँ पे 18। यस, वॉल और 18। Step number fourth, sorry fifth, okay, step number fifth. Okay, तो अभी नया पहले से क्या लाया था हमने, stack, stock, motor, have, get as it is था, और नया क्या था, यहाँ से क्या आया था 64, 52, 48, 36, नया इधर लगेगा, नया इधर लगेगा। अभी स्टेक, स्टॉक, स्टैक, सॉरी, स्टॉक से थोड़ा बड़ा की बात करते हैं, वॉल यहाँ पे, और 36 से थोड़ा छोटा 18, यस 36 से थोड़ा छोटा 18, मतलब दिया गया इनपुट में टोटली सभी सॉल्व हो गया और ऊपर कुछ नहीं बचा। ध्यान दीजिए, वॉल 23 नंबर पे, यस 19 नंबर पे, यम 13 नंबर पे, हैव 8 नंबर पे, गेट 7 नंबर पे, 64, 52, 48, 36, 20, 18। दो, दोस्तों ध्यान दीजिए, देखो बड़े से छोटे तरफ मतलब डिसेंडिंग चल रहा है, यू 21 नंबर पे, टी 20 नंबर पे, एफ 6 नंबर पे, डी 4 नंबर पे, बी 2 नंबर पे। सिमिलरली नंबर जो है वो वही भी डिसेंडिंग हो रहा है, 68, 54, 46, 32, 26। ओके, तो हमारा भी कुछ उसी तरह से हुआ है। ओके, चलिए देखते हैं, ये आपका इनपुट है। इनपुट को इस तरह से सॉल्व करने के बाद इसके नीचे 5 सवाल रहेंगे। दोस्तों पहला सवाल हम देखते हैं। पहला सवाल बोला है which step number would be the following output motor, motor have, motor have get wall 36, मतलब लास्ट में क्या चाहिए 48 चाहिए। ओके, स्टार्टिंग में क्या चाहिए मोटर चाहिए। ये कौन से स्टेप में हमें देखना है। यस ओके, अभी लास्ट में 48 कहां पे मिल रहा है, वो एक की जगह पे मिल रहा है, और मोटर मतलब स्टेप नंबर थर्ड में उसका आंसर है। Okay, step number third, step number third option number fifth, ये आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। Yes okay, have get wall check करें, have, have get wall 36 stock, 36 stock 18 64 52 48। Okay, चलिए 18 64 52 48, मतलब एलिमेंट टू एलिमेंट हमने चेक किया, मतलब सही है। यस क्लियर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड नंबर का question, which of the following represent the position of 64 in the fifth step. Okay, step number पांचवें में 64 का पोजीशन क्या है ये पूछा है स्टेप नंबर फिफ्थ में। ओके, स्टेप नंबर फिफ्थ में 64 का पोजीशन हमें निकालना है। यस दोस्तों, इसका पोजीशन, ओके, ये राइट हैंड है, ये आपका स्टार्टिंग पोजीशन लेफ्ट हैंड है। लेफ्ट हैंड की बात करते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, सिक्स टू द लेफ्ट। और राइट की बात करते हैं, one two three four five, fifth to the right, six to the left, fifth to the right. Yes, चलिए सिक्स टू द, यहाँ पे तो दिख रहा है six to the left hand तो है, okay, fifth to the right दिख रहा है क्या? कहां पे भी दिख नहीं रहा है, इसलिए option number second is correct option दोस्तों। या six from the left hand, left hand side के, लेफ्ट हैंड साइड से सिक्स नंबर हमारा आंसर है। यस, क्लियर, समझ में आ रहा है दोस्तों? यस, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How many elements word और नंबर, ओके, एलिमेंट्स में वर्ड और नंबर दोनों आ जाएंगे। Are there between have and 18, have और 18 in as they appear in the last but one, last but one of the output. दोस्तों इस सेंटेंस को समझने की कोशिश करें। लास्ट बट वन मतलब अगर पूरा रीअरेंजमेंट कंप्लीट होने के लिए पांच स्टेप लगे हैं, लास्ट बट वन मतलब चौथा स्टेप। यस, ओके, मतलब जो भी अगर सात स्टेप आपको कंप्लीट करने में लगे हैं तो लास्ट बट वन छठा, अगर आठ स्टेप कंप्लीट करने में लगे हैं लास्ट बट वन अगर पूछा तो सात नंबर का रहेगा। हमने इसके पहले जो देखा, ओके, इसके पहले ये कितने इनपुट में कितने स्टेप में कंप्लीट हुआ, टोटल पांच स्टेप में। ओके, इसका लास्ट बट वन कौन है, चौथा इसका लास्ट बट वन है, चौथा इसका लास्ट बट वन स्टेप है। यस, ओके, अभी चौथे में क्या क्वेश्चन क्या पूछ रहा था वहां पे कि हैव और 18 के बीच में कितने, how many elements है। ओके, कौन से स्टेप में, लास्ट बट वन मतलब टोटल पांच है, पांच का लास्ट बट वन फोर होगा। हैव और 18 के बीच में देखते हैं। ओके, चौथे में है 18 यहां पे है और यहाँ हैव यहाँ पे है, तो गेट और वॉल कितने हैं, दो लेटर है, दो वर्ड्स है। ओके, उसी रिगार्डिंग देखते हैं। ओके, आंसर रहेगा two, option number none of this इसका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। यस, ओके, कितने, नन ऑफ दिस इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि वहां पे हैव और 18 के बीच में दो ही एलिमेंट्स है। यस, क्लियर। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following would be fourth to the left? Yes दोस्तों, क्या बोल रहा है, four to the left of second, second to the right of 18। Okay, 18 के राइट में, ओके, 18 के राइट में in step number step number fourth, yes step number fourth में की बात करते हैं। 18 के राइट में second to the right of 18, okay 18 के राइट में सेकंड टू द राइट बोला है, second to the right, yes okay दोस्तों याद रखें, जब आपको लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन बोलता है, जब लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन बोलता है तो आपको क्या करना है, एडिशन करना है। ओके, एडिशन करना है, एडिशन 4 और 2 6, ओके 4 और 2 6, विच एंड, राइट एंड, क्योंकि किस एंड में बोला था, right of 18, yes right of 18 मतलब यहाँ पे क्या रहेगा, राइट। तो और एक बात याद सकते, रख सकते हो, लेफ्ट राइट बोला है तो आप प्लस करोगे, राइट लेफ्ट बोला है तो आप प्लस करोगे, राइट राइट बोला है तो आप माइनस करोगे, लेफ्ट लेफ्ट अगर बोला है तो माइनस करोगे। मतलब ये होगा सेम डायरेक्शन अगर होगा तो वहां पे क्या हो जाएगा, माइनस, और अपोजिट डायरेक्शन होगा तो वहां पे क्या होगा, प्लस। इतना याद रखना है आपको। यस दोस्तों, चलिए उसके रिगार्डिंग आंसर देखते हैं हम। ओके, तो क्या बोल रहा था, 18 के राइट में हमें 6 नंबर ढूंढना है, 18 के राइट में 6 नंबर हमें ढूंढना है। यस ओके, कैसे करना समझ में आया? ओके, या तो आप इस तरह से भी कर सकते हो, 18 के राइट में जो सेकंड नंबर पे है उसके लेफ्ट में कितना नंबर, फोर्थ नंबर, उसके लेफ्ट में फोर्थ नंबर। यस, 18 के राइट में जो सेकंड नंबर पे है और उसके लेफ्ट में फोर्थ नंबर। यस, उसका लेफ्ट की बात करते हैं। चलिए फोर्थ स्टेप नंबर फोर्थ की बात हो रही है, स्टेप नंबर फोर्थ में यहां की बात हो रही है, तो 18 के राइट में सेकंड नंबर पे कौन है? यस, 18 के राइट में सेकंड नंबर 52 है, क्योंकि राइट साइड ये होगा। ओके, उसके लेफ्ट में, उसके लेफ्ट में क्या है, फोर्थ नंबर पे, उसके लेफ्ट में फोर्थ नंबर पे। यस ओके, उसके लेफ्ट की बात करते हैं तो यहां पे आंसर होगा दोस्तों। और एक शॉर्टकट मेथड जो है आपको जानना यहाँ पे बहुत जरूरी है। ओके, जो अभी मैंने फॉर्मूला बताया था उसके रिगार्डिंग हम बात करते हैं। ओके, ये जो मेथड मैंने बता दिया, ओके, तो यहाँ पे, यहाँ पे ये एनी एंड के सिचुएशन में चलेगा। किस एंड में? एनी एंड के सिचुएशन में। बट एनी एलिमेंट के बारे में बात करते हैं, एनी एलिमेंट के बारे में बात करते हैं। ओके, एनी एलिमेंट अगर रहेंगे तो उसके रिगार्डिंग की बात करते हैं, तो इसके जस्ट अपोजिट, इसके जस्ट अपोजिट लेफ्ट राइट अगर होगा तो वहां पे माइनस करेंगे। ओके, और राइट लेफ्ट होगा तो वहां पे माइनस करेंगे, राइट राइट होता तो प्लस करेंगे, लेफ्ट लेफ्ट होता तो कहां पे क्या करेंगे, प्लस करेंगे। ये कब, एलिमेंट। ओके, अभी ये सिचुएशन क्या है, एनी एंड नहीं बोला है आपको, एनी एलिमेंट, एक एलिमेंट है उसके अकॉर्डिंग बोला है। मतलब यहाँ पे फोर टू द लेफ्ट और सेकंड टू द राइट, मतलब क्या हो जाएगा आंसर, फोर में से टू जाएगा तो टू बचेगा और टू फ्रॉम लेफ्ट बचेगा। एटीन से सेकंड लेफ्ट आपको ढूंढना है। यस, सिंपल थिंग, एटीन से second left formula, shortcut formula. Yes, eighteen से सेकंड लेफ्ट की बात करते हैं। एटीन यहाँ पे एटीन का लेफ्ट साइड ये होगा तो सेकंड लेफ्ट में कौन है, गेट। ओके, तो आंसर इसका क्या रहना चाहिए, गेट, ऑप्शन नंबर वन ये करेक्ट ऑप्शन है। यस, दोनों फॉर्मूले अच्छी तरह से आप ध्यान रखें। ओके, उसी रिगार्डिंग आगे चलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बोल रहा है, in which in the last step of the arrangement wall is related eighteen. Yes, last step में क्या बोला है, wall is related eighteen, wall is related eighteen. Yes, दोनों लास्ट लास्ट में है। ओके, आगे wall is related eighteen, stock is related thirty six, stock is related thirty six, stock is related thirty six, stock is related thirty six. Okay, second यहां से सेकंड है, यहां से सेकंड लास्ट है। ओके, और आगे पूछा है in a certain way which of the following motor is related. Yes, be related in the following same pattern. Yes, okay, चलिए यहाँ पे है मोटर कितना, थर्ड नंबर पे है, तो लास्ट से भी थर्ड नंबर पे अड़तालीस इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। ओके, ऑप्शन नंबर में अड़तालीस, option number one is correct option. दोस्तों आई होप आपको समझ में आया होगा पूरा इनपुट आउटपुट। ओके, इसी तरह से आगे इनपुट आउटपुट का न्यू पैटर्न जो है ये समझने की कोशिश करो अच्छी तरह से, इसके ऊपर लॉजिक कुछ भी लग सकता है। यस दोस्तों, थोड़ा बहुत मेहनत आपको भी करना पड़ेगा।